हाय एवरीवन तो इस वीडियो में ना हम न्यू स्टाइल से masala paneer बनाएँगे। थोड़ी सी बड़ी आपको लगेगी ये रेसिपी, लेकिन बड़ी टेस्टी लगती है। इसको बनाने के लिए एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लो, दो चम्मच चावल का आटा, हल्दी, नमक, जीरा पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, मिर्ची पाउडर और पानी डाल के इसका ना मोटा वाला बैटर बना लेंगे हम अच्छे से इसको मिक्स करके। उसके बाद इसमें क्यूब शेप में कटे हुए पनीर डालेंगे, पनीर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके इसको पाँच मिनट के छोड़ देंगे। उसके बाद एक प्लेट लेंगे, उसमें दो चम्मच चावल का आटा, काली मिर्च का पाउडर, नमक, मिर्ची पाउडर, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जो हमने पनीर ये लिया था ना, वो लेंगे और इसको अच्छे से स्टफिंग कर देंगे पूरे किनारे साइड से। उसके बाद फिर इसको प्लेट पे हम 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। 10 मिनट बाद बस गरम तेल में इसको हम फ्राई कर लेंगे रेड वाले। सारे डाल के दोनों साइड से मीडियम फ्लेम पे हम पका लेंगे इसको रेड वाले। बस अब ये हो गए हैं। तो अब हम आते हैं मसाला बनाने के प्रोसेस में। तो इसके लिए मैंने एक पैन लिया, उसमें दो चम्मच तेल, हरी मिर्च, प्याज, मिर्ची पाउडर, नमक और थोड़ा सा मिक्स मसाले डाला। और अगर आपको टमाटो केचप पसंद हो तो डालो, नहीं तो स्किप कर सकते हो। उसका जिसको मिक्स किया और बस ये खाने के लिए रेडी है। बड़ी टेस्टी लगती है, ट्राई ज़रूर करना एक बार।